हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप एक क्लिक में flipkart से अपने ऑर्डर को रिटर्न करके उसका रिफंड कैसे ले सकते हैं। अगर आपको नहीं पता कैसे आपको अपना ऑर्डर flipkart पर रिटर्न करना है और आपको उसका रिफंड कब मिलेगा और कैसे मिलेगा, तो आगे आपको वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस देखने के लिए मिलने वाला है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। तो सबसे पहले तो गाइस हमें अपनी flipkart की एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे हम flipkart की एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, अब हमें जाना गाइस ऑर्डर्स वाले पेज पे, क्योंकि हमें अपने ऑर्डर्स को रिटर्न करना है। तो ऑर्डर्स को रिटर्न करने के लिए गाइस जैसे हम यहाँ पे अकाउंट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अकाउंट वाले बटन पे क्लिक करने के लिए यहाँ पे आपको गाइस ऑर्डर्स का एक बटन दिखाई देगा, आपने ऑर्डर्स वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप ऑर्डर्स वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपने जो भी flipkart से ऑर्डर्स किए होंगे आपको वो सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो आप देखेंगे ये जो अभी आपको पहला ऑर्डर दिखाई दे रहा है, मैं आपको इसको ऑर्डर को रिटर्न करके दिखाऊंगा और उसका रिफंड भी बताऊंगा आपको कितने दिन में मिलेगा और कैसे मिलेगा। पूरा कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन या आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं, मैं आपकी डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा। तो गाइस आपने अपने ऑर्डर्स पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गाइस आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और जैसे ही स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे सबसे पहले तो गाइस आपको ये देखना है कि आपके ऑर्डर की रिटर्न पॉलिसी क्या कहती है, यानी कि गाइस क्या आप अपने ऑर्डर को रिटर्न कर सकते हैं या नहीं। क्योंकि कई लोगों का मुझे comment आता है कि हम अपने ऑर्डर को रिटर्न नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वो रिटर्न ऑर्डर तब करते हैं जब उनकी जो रिटर्न पॉलिसी का टाइम होता है वो एक्सपायर हो जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं रिटर्न पॉलिसी वैलिड टिल अगस्त 21। तो आपका जो ये रिटर्न पॉलिसी टाइम है ये एक्सपायर नहीं होना चाहिए, ये वैलिड होना चाहिए, तभी आप अपने ऑर्डर को रिटर्न कर पाएंगे। क्योंकि अदरवाइज ये रिटर्न का जो आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है ये बाद में रिटर्न पॉलिसी टाइम एक्सपायर होने के बाद ये आपको नहीं मिलेगा। तो आपने रिटर्न बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप रिटर्न बटन पे क्लिक करेंगे तो अब आपको गाइस यहाँ से एक रीजन सेलेक्ट करना होगा कि आप अपने प्रोडक्ट को क्यों रिटर्न कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको काफी सारे रीजंस देखने के लिए मिल जाएंगे। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ से आपने कोई भी रीजन दे देना है। अगर आपको प्रोडक्ट डैमेज मिला है या आपको प्रोडक्ट ब्रोकन मिला है या फिर आपको रॉन्ग प्रोडक्ट मिला है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट रीजन देखने के लिए मिल जाएंगे। जिस रीजन की वजह से भी आप अपने ऑर्डर को रिटर्न कर रहे हैं आपने उस रीजन को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं अभी सिलेक्ट कर लेता हूँ quality of the product not as expected. तो मैंने इस पर क्लिक किया। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा अब यहाँ पे आपको फिर से काफी सारे रीजंस की लिस्ट शो हो जाएगी। तो आपने एक रीजन फिर से सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने अब सिलेक्ट कर लिया item fabric is not good, poor quality का फैब्रिक है आइटम का। तो यहाँ पे जैसे आप रीजन सेलेक्ट करेंगे उसके बाद गाइस आपको comment में कुछ ना कुछ लिखना होगा। जब तक आप comment में नहीं लिखेंगे तब तक आपको कंटिन्यू का बटन शो नहीं होगा और मिनिमम आपको 5 कैरेक्टर्स का comment लिखना होगा। तो मैं यहाँ पे सिंपली लिख देता हूँ रिफंड। तो रिफंड के लिए क्योंकि गाइस हम अपने ऑर्डर को रिटर्न कर रहे हैं इसलिए मैंने यहाँ पर रिफंड लिख दिया। जैसे ही मैं रिफंड लिखूंगा कंटिन्यू का बटन यहाँ पर शो हो जाएगा। तो मैं कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं कंटिन्यू बटन पर क्लिक करूंगा अब आप देखेंगे एक क्लिक में ही हमें यहाँ पर रिफंड का ऑप्शन दिखा देगा। तो आप देखेंगे गाइस कि अब आपको अपने ऑर्डर को रिटर्न करना है, एक्सचेंज करना है, रिप्लेस करना है। तो आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। तो रिफंड के लिए गाइस आपने रिफंड वाले बटन पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप रिफंड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गाइस आपको रिफंड मोड शो हो जाएगा कि आपका जो अमाउंट है जो किस मोड में वो आपको रिफंड मिलेगा। तो अगर आपने सीओडी ऑर्डर किया होगा गाइस तो यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स ऐड करने के लिए बोलेगा, तो आपने अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स ऐड कर देनी है। अगर आपने यूपीआई से पेमेंट करी होगी, नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से पेमेंट करी होगी, तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से ऑप्शन दिखा देगा ओरिजिनल पेमेंट मोड, तो आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है। ये आप देखेंगे ब्लू टिक होके आ रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फिर आपने स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का बटन दिखाई देगा, तो आपने कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा इस प्रकार से दिखाएगा कि इसका क्या प्रोसेस है, तो आपको प्रोसीड करना है। सबमिट रिक्वेस्ट वाले बटन पे आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो वेरिफिकेशन रिक्वायर्ड दिखाएगा, एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, जो भी आपका flipkart में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, तो आपने प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे उस ओटीपी को एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपने वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे, रिटर्न रिक्वेस्ट सक्सेसफुली, यहाँ पे आप देखेंगे कि रिटर्न की रिक्वेस्ट डल गई है और अप्रूव्ड भी हो गई है, अप्रूव्ड लिखा आ गया है। तो इस तरीके से गाइस सबसे पहले तो आपने अपने ऑर्डर को रिटर्न की रिक्वेस्ट डाल लेनी है। अब गाइस आपको जो रिफंड मिलेगा, मैं आपको बता दूं कि रिफंड मिलने में गाइस चार से पांच दिन लग जाते हैं। रिफंड मिलने से पहले आपके रिटर्न प्रोडक्ट आपसे कलेक्ट करके वो ले जाएंगे। जैसे ही प्रोडक्ट रिटर्न हो जाता है आपका, तुरंत उसके बाद आपको रिफंड मिल जाएगा। तो अगर आपको इस वीडियो में और भी कुछ जानना है तो आप मुझे comment कर सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।